उम्शान्ती, 24 जून 2023 की मीठी वम्मा की मुरली से आज हम होमवर्ट लेंगे मातेश्वरी जी की आज की मुरली है माया के अनेक परकार के विगनों से पार होना है तो चेकिंग पावर से अपने आपको साबधान रखो और संभल कर चलो इसी मुरली से आज हम लक्ष लेंगे माया जीत बनकर अपना भविष्य उँच बनाना है तो माया जीत बनने के लिए ममा ने बहुत सारी विदियां बताई है पहली है निश्च बुद्धी हमें निश्च है कि इसी जनम में हमें बदलना है विगन भी आएंगे, प्रिक्षाएं भी आएंगे और पेपर भी आएंगे तो जो भी बाते आएंगे तो हमें ये निश्च रखना है अपने आपको बचाना है संश्य में नहीं आना है इसी एक जनम में बहुत कर्मों का खाता हमने चुक्तू करना है तो ये निश्च रखना है कि जो बावा की श्रीमत है उस पर हमने चलना है बाबा हमें इस समय पढ़ा रहे है, हम अपनी तकदीर बना रहे है बाबा हमारा साथी है, हम बाबा से वर्सा ले रहे है जब प्राप्तियों को सामने रखेंगे, तब हम विग्णों का, प्रिक्षाओं का सब का सामना कर पाएंगे दूसरी विदी बताई, नौलिश फुल बन करके चलना, तो बाबा ने कहा, इस समय तुम्हें बाप ने ये श्रेष्ट करमों की नौलिश दी है, क्योंकि हमारे करमों की नौलिश भी बाप के पास है, इसी समय बाबा ने हमें बताया है, कौन से करम से, कौन सा करम करने से गुईया गती क्या है ये सब हमें इस समय बाप ने नौलेज दी है तो बाप की इस नौलेज को जब हम बुद्धी में रखेंगे और माया के आते भी माया को फेस कर हिलेंगे नहीं तब हम बाप से पूरा-पूरा अधिकार ले सकेंगे इसके लिए हिम्मत और भरोसे का बल च संसकार के टकराव आते हैं तो हमी समय समझ है कि ये भी हिसाब किताब है तो इस हिसाब किताब को याद से चुक्तु करना है अर्थात याद से काटना है अगर हम टकर खाएंगे तो फिर हमारा हिसाब किताब बन जाएगा तो इसको चुक्तु करने की जो विदी बाबा ने आज मम्मा ने समझाई है उसमें ये बताया है कि चुक्तू करने के लिए हमें अपने अंदर दूसरों के पति शुब भावना रखनी है चाहे कोई कार्या बिगड रहा हो चाहे किसी का मूड हो चाहे किसी का संसकार हो कोई भी ऐसी बात आजाए कार्या की संसकार की मूड की ल मम्मा ने कहा आज चाट रखना है याद का चाट रखना है सर्विस का चाट रखना है और दिन चर्या का चाट रखना है फिर मम्मा ने कहा अपने खाते को बढ़ाना है खाते को बढ़ाने की जो विधी बताई तन मन धन समय को माया से सेफ कर फिक्स डिपॉजिट करना है अर् भविश्य उंच बन जाएगा तो इसी तरह जमा करने की दूसरी विदी बताई याद उस बिंदू बाप को बिंदू समझ करके जब हम याद करेंगे तो एक सेकिन में बीती बातों पर बिंदू लगा देंगे तब हमारा खाता जमा होता तब हम पद्मों की कमाई जमा करते जाएंगे इस तरह बाप की याद से भी हम अपना खाता जमा कर सकते हैं माया पर जीत पाने के लिए समृती रहे हम रुहानी वोरियर्स है बाप भी गुप्त है विकार भी गुप्त है और हमारी लडाई भी गुप्त है बाप भी गुप्त रूप से हमारे अंदर बल भर रहा है जिससे हम माया पर जीत पाते हैं तो आज मम्मा ने कहा धारणाओं में रह करके माया पर जीत पानी है जिस तरफ से धारणा कम होगी माया वहां से ही एंटर करके हमें हरा देगी इसलिए माया जीत बनने के लिए योग का बल जमा करना है चेकिंग पावर के द्वारा अपने अंदर विल पावर रखनी है और संभल कर चलना है तो इस निश्च्य और याद और नौलेज इसके अधार पर हम अपनी चेकिंग भी कर सकते हैं तो आज मम्मा ने कहा कि माया का आने का कारण ही देह अभिमान है देह अभिमान के कारण करोद की लोब की मोह की गोली लग जाती है जिससे हम माया से हार खा लेते हैं तो अनेक परकार की उल्टी बातें बुद्धी में आ जाती हैं तो हम संश्य बुद्धी बन जाते हैं तो इसलिए अपनी चेकिंग करके और विल पावर से अपने आपको चेंज करना है तो संश्य की बातें जो आती है जो ममा ने कहा जैसे बावा के हम बनते हैं तो बिजनस में घाटा भी पड़ेगा और धन की कमी भी होगी और मित्वर संबंधी भी बोलना बंद कर देंगे संकल्प विकल्प भी चलेंगे ऐसे ऐसे उल्टी बातें अंदर चलेंगी लेकिन जब हमें निश्चे होगा बावा की याद होगी नौलेश्फुल होगी तब हम हिलेंगे नहीं और कभी-कभी ये भी बात बुद्धी में आएगी भगवान है या नहीं भगवान कहीं हमारे साथ नराज तो नहीं हो गया तो ऐसे बातें भी आएंगी लेकिन बावा की आज से हमने इन सब बातों पर विजय प्राप्त कर माया जीत बनना है आज ये बातें आज मम्मा ने हमें समझाई हैं ये टिप्स हमें दिये हैं ओम शान्ति